अगर आप दुबले पतले हैं और अपने दुबले पतले सरीर से परेशान हैं, आप दुबला पतला होने के साथ साथ कमजोरी भी महसूस करते हैं तो ये वीडियो पूरा देखिएंगा, मैं अपने आगे के वीडियो के लिए रिसर्च कर रहा था तो मुझे एक ऐसा खजाना हाथ लगा है जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफीजियल है और मैं आपको आगे के वीडियो में वो सारी चीजे वो सारे रिसर्चेश देता रहूंगा जो कि आपको बहुत ताकतवर बनाएंगे और ये सारी चीज़े बहुत सस्ती हैं हम घर पर अपने सरीट को स्ट्रॉंग और मजबूत बना सकते हैं इसलिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिज हैं ताकि वो वर्ड लेबल पर वर्ड स्टेज पर जाकर के लोगों के साथ कंपीट कर सके और मैडल जीत के ला सके तो अगर आपको भी देशी शरीर चाहिए और ताकतवर शरीर चाहिए तो आपको तीन केला और सौ से डेड़ सो ग्राम खोवा लेना है और सुबह नौ से दोपहर के बारा बज़े के बीच में ये चीजे मतलब तीन केला और सौ से डेड़ सो ग्राम खोवा खाना है आपको ये दोनों चीजे एक साथ खानी है मतलब एक बाइट केला फिर एक बाइट खोया इस तरह से आपको इसे खाना है ताकि वो दोनों चीजे आपके सरीर में क्योंकि इस सरीर में बहुत ज़्यादा उर्जा भर देता है तो आपको करना है देशी कसरत जिम में नहीं वर्काउट करना है आपको देशी कसरत करना है और अगर आप जिम में भी वर्काउट करते हैं तो आप लोगों को हैवी वर्काउट करना है और अपने workout में push up को include करना है 100% करना है और आप लोगों के अंदर जो भी कमजोरी है वो कमजोरी खतम होगी आपका muscle बहुत तेजी से ग्रो करेगा इसकी guarantee मैं लेता हूँ तो अगर आप दुबले पतले सरीर से परिशान है कमजोरी से परिशान है इस टैमिना की कमी से परिशान है तो आप लोग 3 केला और 100-150 खोया खाना शुरू कर दीजिए आपकी सारी समस्याएं खत्म हो जाएंगी तो भाई आज के वीडियो में इतना ही अगर वीडियो पसंद नमस्कार जैहिंद